आई क्विट, अब मुझसे नहीं होगा। बहुत ज़्यादा हार्डवर्क लगा लिया, लेकिन जो रिजल्ट एक्सपेक्ट किया था वो नहीं आ रहा। बहुत हार्डवर्क लगाया, बहुत टाइम लगाया, लेकिन कुछ नहीं हुआ। जहाँ पहले थी अभी भी वही हूँ। सही बोलते हैं सब, तुझसे नहीं होगा, नहीं हो रहा मुझसे। अगर तुम्हें भी यही सब थॉट्स आ रहे हैं ना, तो तुम ना बहुत बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। क्या सोचा था, इतना आसान है क्या NEET का एग्जाम? मजाक थोड़ी है। 21 लाख बच्चे एग्जाम दे रहे हैं, 21 लाख बच्चे एग्जाम दे रहे हैं, इतना बड़ा एग्जाम बिना हार्डवर्क के कैसे हो सकता है? अगर तुम्हें क्विट ही करना था तो शुरू ही क्यों किया? एक मैराथन तुम आधे से ज्यादा कवर कर चुके हो, ऑलमोस्ट फिनिश करने वाले हो, और फिनिशिंग पॉइंट से कुछ दूर पहले ही तुम क्विट कर रहे हो। थक गए हो, I know, exhaust हो जाता है इंसान, I know, मैं भी हुई थी, इसलिए तुम भी हो गए होंगे, ऑब्वियस सी बात है। बट अगर ये एग्जाम क्लियर करना है ना गाइज, तो वो मोटिवेशन, वो जुनून, वो जज्बा रखना पड़ेगा तुम्हें अभी भी। बस थोड़ा सा टाइम बचा है NEET के लिए, कंपटीशन बहुत है, और तुमने जो सपना देखा ना यार, वो भी तो बहुत बड़ा है, तुम वो क्यों नहीं सोच रहे? छोटा मोटा सपना है क्या डॉक्टर बनना? डॉक्टर बनना बहुत बड़ा सपना है, हर कोई डॉक्टर नहीं बनता यार। 21 लाख बच्चे एग्जाम देते हैं, अगर इतना इजी होता तो 21 लाख के 21 लाख बच्चों को सीट क्यों नहीं मिलती? उसमें से आधे बच्चे तो क्वालिफाइंग मार्क्स भी नहीं ला पाते। इतना टफ नहीं है NEET कि आप क्वालिफाई ना मार्क्स ना ला पाओ। बस यही जो जुनून हार जाता है, जो जज्बा नहीं रखता ना, वो नहीं कर पाता यार। तुमने शुरू किया है ना, तो अब खत्म तो करो। अगर तुम अभी क्विट कर दोगे ना तो तुम्हारा सिलेक्शन तो डेफिनेटली नहीं हो रहा, लेकिन अगर तुम NEET तक जाओगे ना तो दो पॉसिबिलिटीज है, या फिर तो तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा या फिर तो नहीं होगा। वहां पर दो चीजें हैं, वहां पर चांसेस हैं कि तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा, पर अभी छोड़ने पे तो डेफिनेटली तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हो रहा। क्विट करना इज नॉट द सोल्यूशन। माना कि तुम जो मेहनत कर रहे हो तुम्हें वैसा नहीं मिल रहा स्कोर, वैसी रैंक, वैसा सब कुछ नहीं मिल रहा, लेकिन यार करो। अगर लगे रहोगे ना, अगर कंसिस्टेंसी दिखाओगे ना, हार्डवर्क जारी रखोगे ना, तो उसका फल तुम्हें जरूर मिलेगा, ट्रस्ट मी।
मैंने ये एग्ज़ाम क्लियर किया है, मैंने सारे अप्स एंड डाउन्स देखे हैं, मैंने वो सब फेस किया है जो आप लोग फेस कर रहे हो, इसलिए I know कि ये सब नॉर्मल है, सबके साथ होता है। लेकिन वो मेडिकल सीट, वो गवर्नमेंट मेडिकल सीट उसी को मिलती है जो लास्ट तक लगा रहता है। तो अब चॉइस तुम्हारी है। इतना आगे आकर, इतने वो होता है ना, कोई शो चल रहा होता है, उसमें तुम सेमी फिनाले पे हो अभी, सेमी फिनाले पे आकर अगर कोई क्विट कर दे तो क्या बोलोगे तुम? बेवकूफी है ये। फिनाले बस कुछ ही टाइम दूर है, उसके लिए बहुत सारा हार्डवर्क करो एंड श्योरली वो ट्रॉफी, वो गवर्नमेंट मेडिकल सीट तुम्हारी होगी यार। लगे रहो एंड कोई भी दिक्कत हो तुम्हें मेंटली या फिर एग्जाम रिलेटेड या फिर subject related, you can freely ask me, I am here to help you guys. But तुम करो तो सही। पता है जो खुद की हेल्प करता है ना, भगवान भी उसकी हेल्प करते हैं। जब तक तुम अपनी हेल्प नहीं कर सकते ना, तब तक मैं या कोई और, तुम्हारे गार्जियन, तुम्हारे पेरेंट्स, तुम्हारे टीचर, कोई तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकते जब तक तुम खुद अपनी हेल्प नहीं कर सकते। लगे रहो यार, लगे रहो।